हेलो एवरीवन, आप सभी का Impact Education Hub के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अपन फंडामेंटल्स ऑफ Agronomy पढ़ रहे थे, तो आज की जो अपनी क्लास रहने वाली है उसमें अपन पढ़ेंगे irrigation के बारे में, यानी सिंचाई क्या होती है। इसके अलावा देखेंगे कि सिंचाई की विधियां कौन-कौन सी है। तो आज की इस क्लास में अपन जो सरफेस मेथड है सिंचाई के उनके बारे में डिस्कस करने वाले हैं, यानी जो सतह सिंचाई के मेथड है केवल उनके बारे में डिस्कस करेंगे। जो माइक्रो irrigation के सिस्टम है अपन उनको नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो अपनी जो क्लास हो गया आज उसमें अपन देखेंगे कि irrigation या सिंचाई है वो क्या होता है। इसके अलावा सिंचाई के जो सरफेस मेथड है, irrigation के सरफेस मेथड है वो कौन-कौन से हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। तो सबसे पहले बात करते हैं अपन irrigation की। irrigation या आप कह सकते हो हिंदी के अंदर इसको सिंचाई, irrigation या सिंचाई। तो आपसे सेमेस्टर एग्जाम में सीधी डेफिनेशन पूछी जाती है कि irrigation या सिंचाई है वो क्या होती है। तो चलिए देख लेते हैं कि irrigation है वो क्या होता है। तो irrigation is the artificial application of water to the land और सॉइल। आर्टिफिशियल मतलब है कृत्रिम, आर्टिफिशियल का मतलब है कृत्रिम, कृत्रिम और एप्लीकेशन मतलब उपयोग करना है अपने को। किसमें उपयोग करना है वाटर का, पानी का, लैंड या तो अपनी जो भूमि है या मृदा है उसके अंदर अपने को क्या करना है, वाटर का कृत्रिम रूप से उपयोग करना है। तो अपन कह सकते हैं कि पानी का कृत्रिम रूप से सॉइल के अंदर डालना या सॉइल के अंदर उपयोग करना क्या कहलाता है, सिंचाई कहलाता है, irrigation कहलाता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, it is use to assist in the growing of agriculture crops. क्यों करेंगे वही अपन, अपन जो सॉइल है अपनी या मृदा है उसके अंदर वाटर क्यों डालेंगे, फसल उत्पादन के लिए, क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए। इसके अलावा जो लैंडस्केप क्रॉप्स होती है उनको ग्रो करने के लिए, प्रॉपर उनको ग्रोथ देने के लिए अपन उसमें पानी है वो अप्लाई करते हैं। तो ये irrigation होता है, यानी मृदा के अंदर कृत्रिम रूप से पानी देना ही क्या कहलाता है, सिंचाई कहलाता है। तो ये बात हो गई सिंचाई की डेफिनेशन की। नेक्स्ट अपन बात करेंगे कि जो सिंचाई है उसके मेथड्स हैं वो कौन-कौन से हैं, कौन-कौन से मेथड से अपन सिंचाई करते हैं। तो सबसे पहले अपन बात करेंगे surface irrigation मेथड की, यानी आप कह सकते हो सतही सिंचाई। सतही सिंचाई की विधियां, सतही सिंचाई की विधियां है वो कौन-कौन सी है। तो सतही सिंचाई है वो जनरली दो प्रकार से की जाती है। एक की जाती है अनकंट्रोल्ड सरफेस फ्लडिंग और दूसरी की जाती है कंट्रोल्ड सरफेस फ्लडिंग। अनकंट्रोल्ड जो सरफेस फ्लडिंग है इसको अपन कह सकते हैं असीमित बाढ़कृत सिंचाई। अनकंट्रोल्ड यानी असीमित, अनकंट्रोल्ड मतलब असीमित बाढ़कृत सिंचाई। फ्लोडिंग का मतलब बाढ़ होता है, तो ये क्या हो गई, अनकंट्रोल्ड या असीमित बाढ़कृत सिंचाई हो गई। मतलब इस सिस्टम में अपन जो पानी देंगे अपनी जो मृदा है उसके अंदर, उसमें अपन कोई कंट्रोल नहीं रखते, बिना किसी कंट्रोल के जैसे बाढ़ आती है ना उसी तरह अपन खेत के अंदर पानी डाल देते हैं, कोई कंट्रोल अपन नहीं रखते हैं। दूसरा है कंट्रोल्ड सरफेस सिंचाई, तो इसमें अपन कंट्रोल रखते हैं। ये क्या हो गया, सीमित बाढ़कृत सिंचाई, सीमित बाढ़कृत सिंचाई। तो ये हिंदी की बात हो गई कि अनकंट्रोल्ड सरफेस जो फ्लोडिंग है उसको हिंदी में क्या कहते हैं, कंट्रोल्ड सरफेस फ्लोडिंग है उसको हिंदी में क्या कहते हैं। फिर देखते हैं कि जो कंट्रोल्ड सरफेस सिस्टम है या जो फ्लोडिंग मेथड है, इस ये भी तीन अलग-अलग टाइप के होते हैं। एक है बेसिन, एक है बॉर्डर स्ट्रिप और एक है फर्रो। तो इन सब के बारे में अपन डिटेल से पढ़ने वाले हैं कि अनकंट्रोल्ड क्या होता है, कंट्रोल्ड क्या होता है, बेसिन सिस्टम क्या होता है, बॉर्डर सिस्टम या फर्रो सिस्टम है वो क्या होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन देखेंगे वाइल्ड फ्लोडिंग। जो वाइल्ड फ्लोडिंग है वो अनकंट्रोल्ड को ही कहा जाता है, अनकंट्रोल्ड फ्लोडिंग। अनकंट्रोल्ड फ्लोडिंग जो है उसी को क्या कहा जाता है, वाइल्ड फ्लोडिंग कहा जाता है, या जंगली फ्लोडिंग, जंगली बाढ़ अपन कह सकते हैं कि जो जंगली क्रॉप्स होती है या जैसे जंगली एनिमल्स होते हैं उनका अपन कंट्रोल नहीं कर सकते, तो उसी प्रकार से अपन इसमें कोई कंट्रोल नहीं करते, तो क्या हो गया, ये अनकंट्रोल्ड हो गया। बिना किसी कंट्रोल के खेत के अंदर पानी डालते रहते हैं, उसी को अपन कहते हैं uncontrolled flooding system. It consist of applying water to the field without any bunds to guide the flow of water, wetting the soil surface completely. यानी इसमें क्या करते हैं अपन, कोई भी गार्ड है वो या बाउंड है वो अपन नहीं बनाते हैं। या जैसे आप कह सकते हो, जैसे अपन बनाते हैं ना, आपने सुना होगा क्यारी विधि, तो उसमें अपन बंड्स बना देते हैं। जैसे अपना ये फील्ड है, चारों ओर अपन ने बंड बना दिए और बीच के अंदर अपन ने पानी डाल दिया। तो इस सिस्टम में अपन क्या करते हैं, कोई भी बंड नहीं बनाते हैं और सीधा जो खेत है उसके अंदर अपन नाली निकाल देते हैं और खेत में पानी जाना स्टार्ट हो जाता है। पूरे खेत में जहाँ अगर लैंड है अपनी ऊंची होगी तो वहाँ पानी नहीं जाता है, जहाँ अपनी जो भूमि है वो अनइवन है यानी गहरी होगी, नीची होगी, तो वहाँ पानी इकट्ठा हो जाता है। तो ये जो मेथड है वो ज़्यादा सिस्टमेटिक नहीं होता है, पानी भी इसमें ज़्यादा लगता है। इसके अलावा ये जो मेथड है अपन वहाँ काम में लेते हैं जहाँ पानी ज़्यादा मात्रा में अवेलेबल होता है, पानी का इसमें ज़्यादा नुकसान होता है।
नेक्स्ट देख लेते हैं, generally it is practice only when irrigate irrigation water is abundant. Abundant का मतलब है ज़्यादा मात्रा में हो या कोई चीज़ है वो अधिक मात्रा में हो, तो वहाँ अब अपने पास में अगर पानी अधिक मात्रा में है तो अपन कौन सा सिस्टम काम में ले सकते हैं, वहाँ पे अनकंट्रोल्ड फ्लोडिंग सिस्टम है वो काम में ले सकते हैं। यानी अपने पास में पानी की कोई कमी नहीं है, वहाँ पे अपन ये सिस्टम है वो काम में ले सकते हैं। This method is most commonly used for irrigation of crops sown on broadcasting method. अपन ने सोविंग के अंदर पढ़ा था छिटकवा विधि, छिटकवा विधि यानी जो सीड है उसको अपन डायरेक्ट फील्ड के अंदर छिटक रहे थे और सोविंग कर रहे थे। तो उस मेथड से अगर अपने को फील्ड के अंदर सोविंग करनी है तो ये मेथड अपन irrigation का मेथड है वो काम में ले सकते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है। जैसे राइस लगाते हैं, इसके अलावा जो चरा चारे वाली जो फसलें होती है, इसके अलावा मिलेट्स क्रॉप्स हैं, उन फसलों के लिए अपन ये मेथड है जनरली काम में ले लेते हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं इसके एडवांटेज क्या क्या है, इसके लाभ क्या होंगे अपने को, क्या इससे फायदे होने वाले हैं। तो फर्स्ट है no land levelling and land shaping, यानी जो अपनी भूमि है उसमें अपने को लेवल करने की कोई आवश्यकता नहीं होती है, उसमें शेप प्रॉपर शेप में उसको लाने की आवश्यकता नहीं होती है, तो अपने खर्चा है वो कम होगा। इसके अलावा low labour and land preparation cost, यानी लेबर की आवश्यकता अपने कम होगी, कम अपने को मजदूर चाहिए क्योंकि कुछ भी काम अपन नहीं कर रहे हैं, जैसा खेत है उसके अंदर सीधा डायरेक्ट अपन पानी डाल रहे हैं। नेक्स्ट है less skill required by irrigators, और जो इरिगेटर है उसको भी कोई कला या स्किल सीखने की आवश्यकता नहीं है, सीधा खेत के अंदर पानी डालना है, जैसे जा रहा है वैसे जाने देगा वो, उसको कुछ भी नहीं करना है। नेक्स्ट देख लेते हैं इसके डिसएडवांटेज या इससे हानियां हैं वो क्या-क्या हो सकती है। तो applied water is lost by deep percolation and surface run off. इसमें क्या होता है, एक तो पानी है वो ज़्यादा डीप परकोलेशन में चला जाता है या बहकर दूसरी जगह चला जाता है जहां अपने को आवश्यकता नहीं है उस फील्ड के अंदर भी चला जाता है, तो ये इसका नुकसान हो गया। लो irrigation एप्लीकेशन इफिशियंसी, और पानी ज़्यादा लग रहा है और irrigation इफिशियंसी है वो कम आती है, यानी ज़्यादा पानी के अंदर अपन कम खेत को है वो सिंचित कर पाते हैं इस मेथड से। तो ये अपन ने देख लिया वाइल्ड या जो अनकंट्रोल्ड फ्लोडिंग सिस्टम है वो क्या होता है, यानी बिना किसी कंट्रोल के खेत के अंदर पानी डाला जाता है, और ये जो सिस्टम है अपन वहाँ काम में लेते हैं जहाँ पानी की मात्रा ज़्यादा उपलब्ध होती है। इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज अपन ने देख लिए। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कंट्रोल्ड फ्लोडिंग की। कंट्रोल्ड या सीमित बाढ़कृत सिंचाई।
यानी इसमें अपन है वो पानी को कंट्रोल करके फील्ड के अंदर डालेंगे, इसमें अपना कंट्रोल रहेगा कुछ न कुछ। इसमें पहला मेथड है चेक बेसिन मेथड, और आपने सुना होगा क्यारी विधि। चेक बेसिन मेथड को ही क्या कहा जाता है, क्यारी विधि भी कहा जाता है। यानी आपको क्यारियां बनानी है और क्यारियां बना के उनके अंदर क्या करना है, आपको सिंचाई करनी है, पानी देना है। तो ये क्यारी विधि होती है। In this method the field is divided into square और रेक्टेंगुलर प्लॉट्स, यानी जो अपना खेत होता है उसको स्क्वायर या रेक्टेंगुलर प्लॉट्स के अंदर अपन डिवाइड कर देते हैं। जैसे ये अपना खेत है, ये अपन ने प्लॉट्स बना दिए अलग अलग, इधर भी अपन ने अपने खेत में प्लॉट्स बना दिए, अलग अलग प्लॉट्स अपन बना देते हैं और उनके अंदर अपन पानी देते रहते हैं। जैसे इधर अपन ने पानी दे दिया, फिर यहाँ दे दिया, फिर यहाँ दे दिया, ये पूरा अपना फील्ड है, खेत है। तो अलग अलग अपन प्लॉट्स बना लेते हैं, क्यारियाँ बना लेते हैं, आप सबने देख रखा होगा। तो क्यारी बनाकर अपन पानी देते हैं। Of four to four, four thousand metre square guided by bunds on all the sides. इस साइज में अपन जो अपने बंड्स है या जो क्यारियाँ हैं वो बना सकते हैं। This method is usually practice in nearly levelled land. लेकिन ये जो मेथड है वो कहाँ पे काम में ले सकते हैं, जहाँ पे सोइल है वो लेवल्ड हो, अपना खेत है वो बिल्कुल इक्वल हो, लेवल के अंदर हो, ऐसे नहीं कि उबड़ खाबड़ खेत है और वहाँ पे भी अपन क्या कर रहे हैं, क्यारी विधि है वो काम में ले रहे हैं। क्योंकि अगर क्यारी विधि में फिर आप उस मेथड में पानी दोगे तो कहीं ना कहीं पानी पहुँचेगा, कहीं नहीं पहुँचेगा, तो इससे अपने को लॉस हो सकता है। This method is most commonly use for irrigation, irrigating crops like groundnut, finger millet, sorghum, vegetable crops. Groundnut के अंदर आपने देखा होगा जनरली क्यारी बना के या पहले जो क्यारियाँ बना के, जब स्प्रिंकलर या माइक्रो irrigation system नहीं था, drip irrigation system नहीं था, तो जनरली क्यारी विधि है वो काम में ली जाती थी। तो ये surface irrigation का एक मेथड है, आपको ध्यान रखना है, चेक बेसिन मेथड या क्यारी विधि। फील्ड को अलग अलग प्लॉट के अंदर डिवाइड कर दिया जाता है और फील्ड फील्ड के अंदर पानी को दिया जाता है, सिंचाई की जाती है। लेकिन ध्यान रखना है कि जो मर्दा होनी चाहिए, फील्ड होना चाहिए, वो इक्वल होना चाहिए, लेवल्ड होना चाहिए। नेक्स्ट, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो, ये अपना फील्ड है, अपन ने क्यारियाँ बना दी और क्यारियाँ बना के अपन ने उसके अंदर पानी दे दिया। इसके अलावा यहाँ देख सकते हो, जैसे ये अपना फील्ड है, ये अपन ने क्यारी बनाई, ये अपन ने क्यारी बना ली, ये अपन ने अलग क्यारी बना ली। तो पहले यहाँ अपन ने पानी दिया, फिर अपन यहाँ पानी दे रहे हैं, इसके बाद में अपन यहाँ पानी देंगे। तो फील्ड को अपन अलग अलग प्लॉट्स के अंदर डिवाइड कर लेते हैं और फिर उसमें सिंचाई करते हैं, उसी को क्यारी विधि कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं इसके एडवांटेज क्या क्या है, इसके लाभ क्या क्या हैं या इससे फायदे क्या क्या होंगे अपने को। पहला है water can be applied uniformly, यानी जो पानी है वो इक्वल जाएगा, सारे खेत के अंदर पानी है वो इक्वल रहेगा, क्योंकि अपना फील्ड भी कैसा है, लेवल्ड है, बराबर है, इक्वल है।
Simple and cheap when equipment is use for constructing bunds. ये जो मेथड है वो सिंपल है, ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं पड़ता है। केवल जो अपन इक्विपमेंट काम में लेते हैं जो बंड्स बनाने के लिए, धोरे बनाने के लिए या क्यारी बनाने के लिए, उनके अलावा इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं आता है। नेक्स्ट देख लेते हैं इसके डिसएडवांटेज क्या क्या है, इससे हानियाँ अपने को क्या क्या हो सकती है। Unless the land is levelled, distribution of water in plots is uneven. Unless the land is levelled, यानी जो अपनी लैंड है वो अगर लेवल ना हो, इक्वल ना हो तो क्या होगा, जो अपना फील्ड है उसके जो प्लॉट है अपना या क्यारी जो अपन ने बनाई है उसमें समान रूप से पानी नहीं जाएगा, अनइवन जाएगा, कहीं चला गया कहीं नहीं जाएगा, तो ये इससे हानि हो सकती है। सेकंड है bunds interferes in the working of inter cultivation equipment, यानी जो बंड्स है जब अपन कोई काम करेंगे खेत के अंदर तब वो बीच में आएंगे। फील्ड में अपने को जैसे होइंग करनी है या अपने को जैसे वीडिंग करनी है तो बंड्स है वो बीच में आएंगे। More labour is required for field layout and irrigation, और इसमें ज़्यादा लेबर की आवश्यकता होगी, या सिंचाई के लिए भी, इसके अलावा फील्ड को तैयार करने के लिए भी, उसकी लेआउट बनाने के लिए भी, क्यारी बनाने के लिए भी लेबर की आवश्यकता पड़ेगी, तो ये इससे हानियाँ होती है। नेक्स्ट है रिंग बेसिन। रिंग आप सब जानते हो या इसको कहते हैं थाला विधि, थाला विधि। और रिंग आप जानते हो कि रिंग क्या होता है, घेरा होता है। तो आपको क्या बनाना है, घेरा बनाना है। और जो घेरा विधि है वो ज़्यादातर जो अपने ऑर्चार्ड वाली क्रॉप होती है या जो अपने फल वाले जो प्लांट्स होते हैं उनके लिए ये मेथड सबसे ज़्यादा काम में लिया जाता है। This method is modification of check basin method. Check basin जो मेथड है उसका ये मॉडिफिकेशन रूप है and suitable for specially grown orchard crops and cucurbits. जो कुकरबीट्स है या जो ऑर्चार्ड फसलें हैं उन फसलों के लिए मुख्यतः कौन सा मेथड काम में लिया जाता है, थाला विधि या रिंग बेसिन, ये आपको ध्यान रखना है। ऑर्चार्ड क्रॉप की में सिंचाई के लिए कौन सा मेथड काम में लिया जाता है, थाला विधि या रिंग मेथड है वो काम में लिया जाता है। In this method a circular bund is constructed. उसमें अपन रेक्टेंगुलर या स्क्वायर शेप में बना रहे थे बंड, इसमें कैसे बनाएंगे, सर्कुलर बनाएंगे, यानी गोल अपन इसमें बंड्स बनाएंगे, गोल क्यारी बनाएंगे और जो अपना फील्ड है उसमें या प्लांट है उसके अंदर पानी देते रहेंगे। अराउंड द ईच ट्री और प्लांट, यानी हर प्लांट के चारों ओर अपन क्या बना देते हैं, गोल घेरा बना देते हैं और उसके अंदर अपन सिंचाई करते हैं, पानी देते हैं। बेसिन फॉर irrigation, या जो भी अपने प्लांट है, प्लांटेशन क्रॉप्स है, उनमें अपन घेरा बनाते हैं। नेक्स्ट अपन देखते हैं इसके एडवांटेज क्या है और डिसएडवांटेज क्या क्या है।
तो high irrigation application efficiency can be achieved with properly designed system. इसमें एक तो जो irrigation इफिशियंसी होती है, सिंचाई की जो दर होती है, दक्षता होती है, वो ज़्यादा होती है, क्योंकि अपन ने उतनी ही दूरी के अंदर घेरा बनाया है जितने में अपने प्लांट को पानी की आवश्यकता होती है। यानी प्लांट, ये अपना प्लांट है, उसके चारों ओर अपन ने ये घेरा बनाया और वहाँ पे अपन ने पानी डाल दिया। जो आगे का यहाँ फील्ड है उसके अंदर अपने को पानी देने की आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट है unskilled labour can be used as there is no danger of erosion. यानी सॉइल इरोजन का कोई खतरा नहीं होता है, मृदा कटाव का इसमें कोई खतरा नहीं होता है। तो ऐसी लेबर भी अपन इसमें काम में ले सकते हैं जो स्किल्ड नहीं है, जो जानती नहीं है कि कैसे सिंचाई करनी है। डायरेक्ट उसको जो घेरा अपन ने बना रखा है उसमें पानी देना है। सेकेंड अपन देखते हैं इसके डिसएडवांटेज क्या क्या है, इसके हानि क्या क्या हो सकती है। तो हाई लेबर रिक्वायरमेंट, इसमें भी लेबर की रिक्वायरमेंट है वो ज़्यादा रहने वाली है। Bunds restrict use of modern machinery in the field. लेकिन अपन ने जो बंड बनाया है, घेरा अपन ने जो बनाया है, तो वहाँ पे अपन जो मॉडर्न मशीनरीज है, आजकल मशीनरी से ज़्यादा काम होने लगा है, तो वो मॉडर्न मशीनरी अपन वहाँ पे काम में नहीं ले सकते हैं। तो ये इसका नुकसान है। तो ये अपन ने देख लिया रिंग बेसिन मेथड क्या होता है, उसके एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, कौन सी क्रॉप में अपन रिंग बेसिन मेथड है वो काम में लेते हैं। नेक्स्ट अपने मेथड है border strip method. Border strip method या इसको हिंदी में कहा जाता है सीमांत पट्टी मेथड। हिंदी में इसको कहते हैं सीमांत पट्टी विधि, सीमांत पट्टी विधि। The cultivated field to be irrigated in divided into a number of long parallel strips. यानी इसमें जो खेत होता है उसको एक बड़े पैरेलल स्टेप्स के अंदर अपन डिवाइड कर देते हैं। यानी बड़ी क्यारियां आपको बनानी है, इसमें क्या करते हैं, बड़ी बड़ी क्यारियां अपन बनाते हैं। जो फील्ड है उसको बड़े क्षेत्र में अपन क्यारियों में डिवाइड करते हैं। जैसे अपन ने क्यारी विधि में देखा था उसमें अपन छोटे शेप में क्यारी बना रहे थे, लेकिन इसमें अपना जो फील्ड है उसको बड़े क्षेत्र में एक अपन क्यारी बनाते हैं, बड़ी बड़ी क्यारियां इसमें बनाई जाती है। Generally five to fifteen minute metre width and seventy to three hundred metre in length. यानी जो क्यारियां होगी उनकी चौड़ाई होगी पाँच से पंद्रह मीटर। जो अपन इसमें क्यारियां बनाने वाले हैं, बंड्स अपन जो बनाने वाले हैं, उनकी जो चौड़ाई होगी वो तो होगी पंद्रह से पाँच से पंद्रह मीटर। इसके अलावा उनकी जो लंबाई होगी वो होगी पिचहत्तर से लेकर तीन सौ मीटर तक लंबी वो हो सकती है।
This method is suitable for irrigation, irrigating a wide variety of close growing crops such as wheat, barley, groundnut, bajra and berseem. ऐसी फसलों में अपन ये काम में लेते हैं जहाँ पे जो जिस, जो क्रॉप्स होती है वो पास पास में लगाई जाती है, यानी क्रॉप के जो सीड्स है वो ज़्यादा पास में लगाए जाते हैं, क्रॉप है वो बिल्कुल पास में होती है, उन फसलों में ज़्यादातर ये मेथड है वो काम में लिया जाता है। तो ये बात हो गई ब्रॉडर स्ट्रिप मेथड की। जैसे ये अपना खेत है, अपन ने एक लंबी क्यारी बना ली और वहाँ पे अपन ने सिंचाई कर दी, बीच में अपने कुछ क्यारी नहीं बनानी है, एक अपन ने बंड बनाया बीच के अंदर और सीधा अपन ने पानी इसमें डाल दिया। जैसे यहाँ पे अपन देख सकते हैं ये अपन ने लंबी लंबी क्यारियाँ बना ली, लंबे बंड्स बना लिए, इधर से अपन ने इसमें पानी डाला, इसके बाद में अपन ने इसमें पानी डालना स्टार्ट कर दिया, फिर अपन इसमें पानी देंगे तो लंबी लंबी क्यारियाँ इसमें बना लेते हैं। तो ये अपन ने देखा कि जो सरफेस मेथड है वो क्या-क्या होते हैं, irrigation क्या होता है, सरफेस मेथड क्या-क्या है। सरफेस मेथड के बारे में अपन ने डिटेल से देख लिया। अपनी जो नेक्स्ट क्लास रहने वाली है उसमें अपन देखेंगे माइक्रो irrigation के कौन-कौन से Methods हैं। जैसे आपने नाम सुना होगा स्प्रिंकलर सिस्टम यानी फव्वारा विधि, इसके अलावा drip irrigation system, तो इनके बारे में अपन नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू।